दोस्तों, अगर आपके भी गर्दन पे, हाथ पे, पैर पे इस तरीके से काले दाग धब्बे दिख रहे हैं, आपने देखा होगा, उसे रगड़ने के बाद, साबुन लगाने के बाद भी ये बिल्कुल भी नहीं निकलते हैं, बहुत ही ज़्यादा गंदा दिखने लगता है। पर इन दाग धब्बों का मेरे पास एक देसी इलाज है, जिससे कि आपके सारे दाग धब्बे पूरे के पूरे खत्म हो जाएंगे। सिर्फ एक ही बार में आपके हाथ, पैर, गर्दन गोरे हो जाएंगे। बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। कई बार घुटनों के ऊपर, कोहनी के ऊपर भी ये दाग हो जाते हैं, काले से दिखने लगते हैं, तो इसे भी आप बहुत ही आराम से साफ कर सकते हो। आज के बाद आपको पार्लर जाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि घर में ही आपका मैनिक्योर, पेडिक्योर, फेशियल भी हो जाएगा। बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है। घर की कुछ चीजों का यूज करेंगे, बस आप वीडियो को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमें एक कटोरी लेनी है, इसके अंदर मैंने एक चम्मच बेसन का आटा लिया है। यहाँ पे आप चाहो तो गेहूं का आटा भी ले सकते हो। इससे हमारा और एक फायदा होता है, आपके जो अनवांटेड हेयर है ना, सारे के सारे रिमूव हो जाएंगे बिना किसी वैक्स के। तो यहाँ पे देखिए मैंने थोड़ी सी इसके अंदर डाली है हल्दी। जैसे कि हम सभी को पता है हल्दी हमारे लिए बहुत ही फायदेमंद साबित हो सकती है अगर हम इसे सही तरीके से यूज़ करें तो। और हल्दी से आपकी अगर स्किन सेंसिटिव है ना, तो इसमें भी एक फ़ायदा होता है, क्योंकि एंटीऑक्सीडेंट नाम के गुण होते हैं हल्दी में। तो यहाँ पे देखिए हमें थोड़ा सा लेना है हनी, बिल्कुल थोड़ा सा हम डालेंगे हनी। और यहाँ पे आपके पास हनी नहीं है तो आप दो से तीन चम्मच के करीब इसमें गुलाब जल ज़रूर डालिए, या दोनों में से कोई एक चीज़ भी डाल सकते हो। और इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है। और हाँ, आप ये वीडियो किस गांव से या शहर से देख रहे हो मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए, ताकि मेरा वीडियो कहाँ कहाँ पहुंचा वो मुझे पता चल सके। तो देखिए अच्छे से मैंने इसे मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पे हमें चाहिए बहुत ही ज़रूरी चीज़, वो है थोड़ा सा दही। अगर आपके पास दही नहीं है तो यहाँ पे आप नींबू का भी यूज़ कर सकते हो। और दही हमें थोड़ा सा खट्टा लेना है, तो देखिए एक डेढ़ चम्मच के करीब हमें दही डाल के अच्छे से इसे मिक्स करना है। अक्सर आपने देखा होगा जो home remedies होती है ना, उससे कोई भी नुकसान नहीं होता है, बिल्कुल नेचुरल घर की चीज़ें हम यूज़ करते हैं। ये तो बहुत ही पुराना देसी तरीका है जिससे कि आप ये सारी दिक्कतों को दूर कर सकते हैं। आपकी कितनी भी स्किन सेंसिटिव हो तो भी आपको ये प्रॉब्लम नहीं करेगा, ज़रूर ट्राई कीजिए। इसके बाद यहाँ पे हमें चाहिए टूथपेस्ट। तो यहाँ पे आप कोई भी ब्रांड का टूथपेस्ट यूज़ कर सकते हो। मैं थोड़ा सा कोलगेट ले रही हूँ। यहाँ पे दो से तीन टाइम जितना हम ब्रश करने में यूज़ करते हैं ना, बस उतना लेना है और अच्छे से मिक्स करना है। यहाँ पे हम टूथपेस्ट इसलिए यूज़ कर रहे हैं क्योंकि ये क्लीनिंग का काम करता है। आपने देखा होगा जैसे हमारे जो दांत होते हैं ना, वो इतने अच्छे से सफ़ेद होते हैं, कुछ ऐसे इसमें तत्व होते हैं जो कि क्लीनिंग में बहुत ज़्यादा फायदा करते हैं, तो हमारे स्किन के लिए भी ये बहुत ज़्यादा फायदेमंद होते हैं। तो यहाँ पे देखिए इसे थोड़ा सा मैं डाल के अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। इसके बाद यहाँ पे देखिए मैंने इसे थोड़ा सा ज़्यादा ही बनाया है, चाहो तो आप इसे कम ज़्यादा भी बना सकते हो आपके हिसाब से, बाकी चीज़ें कम ज़्यादा कर लीजिए। और यहाँ पे ये हाथ, दोनों हाथ के लिए दोनों पैर के लिए काफ़ी हो जाएगा, गर्दन में भी लग जाएगा, इतना काफ़ी है।
तो यहाँ पे हमें और एक चीज़ चाहिए, वो है शैम्पू। शैम्पू यहाँ पे देखिए आपको यूज़ करना है या नहीं वो आपके ऊपर है, आप इसे स्किप भी कर सकते हो, पर शैम्पू से भी क्लीनिंग बहुत अच्छी होती है। अगर आपके हाथ पैर पे, गर्दन पे दाग है ना तो आप शैम्पू ज़रूर डालिए, और अगर आप फेस के लिए यूज़ करना चाहते हो तो शैम्पू ना भी डालो तो भी चल जाएगा, क्योंकि हम और एक चीज़ इसमें डालने वाले हैं जिसे डाल के आप चेहरे के ऊपर भी इसे लगा सकते हो। वैसे भी शैम्पू के अंदर कुछ ऐसे हार्म केमिकल नहीं होते जो आपको नुकसान करेंगे, तो आप डाल के इसे यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए इसे मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ और थोड़ा सा ही मैंने डाला है। और इसके बाद यहाँ पे हमें लेना है इनो, जो कि हर घर में होता है। जो भी हमने सारी चीज़ें यूज़ की है वो हर घर में होती है, अलग से हमें कोई भी खर्चा नहीं करना है। और यहाँ पे देखिए थोड़ा सा बस इनो डालना है, क्योंकि इनो से भी आप ना आपकी जो स्किन होती है वो क्लीनिंग में भी फ़ायदा होता है, साथ ही में आप देखना आपकी जो डेड स्किन है वो भी निकल जाती है। साथ ही में जो आपके स्किन के ऊपर छोटे-छोटे छेद होते हैं ना वो भी ओपन होते हैं, जिससे कि आपकी स्किन ग्लोइंग होने में फ़ायदा होता है। अभी जैसे बहुत तेज़ धूप पड़ने लगी है, जैसे आप बाहर से घर में आते हो तो बहुत ज़्यादा हमें एक पूरा स्किन आपकी टैन दिखती है या फिर थकान सी लगती है, तो आप ये फेस पैक बना के ज़रूर रखिए। आप तुरंत लगाओगे आपकी सारी स्किन टैनिंग चली जाएगी, साथ ही में आपकी स्किन ग्लो करने लगेगी। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मिक्स करने के बाद ये थोड़ा सा फूला फूला सा पेस्ट हमारा बन चुका है। अब यहाँ पे इसे कैसे कब कहाँ यूज़ करना है वो जानना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप सही तरीके से यूज़ नहीं करोगे तो रिजल्ट भी अच्छा नहीं मिलेगा। तो पूरी प्रोसेस देखिए। तो यहाँ पे मैं आपको हाथ पे लगा के दिखा रही हूँ, पैर पे भी दिखाऊंगी कितना अच्छा ग्लो आता है। जितना हम इसे लगाते हैं ना उतना ही आप देखना स्किन अलग से लगने लगती है और ये इंस्टेंट रिजल्ट आता है एक ही बार में। आप देखोगे अगर आपका थोड़ा कलर दबा हुआ है तो आप इसको कलर को निखार लाने के लिए, स्किन को ग्लोइंग करने के लिए भी यूज़ कर सकते हो। तो देखिए इस तरीके से आपको ज़्यादा मोटी लेयर नहीं देनी है, बस पतली सी लेयर दीजिए तो ये बन जाएगा। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, इसे 10 मिनट तक रखना है। बस आपको इसे ज़्यादा नहीं सुखाना है, थोड़ा बहुत सूख जाए तो आप इसको धो सकते हो। धोने का भी तरीका मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जिससे कि आपके जो अनवांटेड हेयर है सारे के सारे अनचाहे बाल निकल जाएंगे। तो ये देखिए मैंने इसको लगा लिया है। अब हम इसे पैर के ऊपर लगाएंगे। तो पैर के ऊपर भी देखिए बहुत सारे दाग हो जाते हैं, बहुत लोगों के काले से दाग दिखने लगते हैं और इसके लिए हम पार्लर जाते हैं, मैनिक्योर पेडिक्योर करवाते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा खर्चा होता है, उतना अच्छा रिजल्ट भी नहीं आता है, बार बार कर भी नहीं सकते हैं उसमें क्योंकि केमिकल लगे होते हैं। तो, तो बस आप ये घरेलू रेमेडी अपनाइए जिससे आपका फ़ायदा ही फ़ायदा होगा, बिल्कुल भी आपको पार्लर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो पैर के ऊपर भी मैं इसी तरीके से लगा रही हूँ, बस आपको एक हल्की सी लेयर देनी है और हल्की हल्की मसाज करते हुए भी लगाइए। और अक्सर आपने देखा होगा जैसे हम फेशियल करवाते, कुछ स्क्रब करवाते तो धूप में जाने से मना करते हैं, क्योंकि हमारी जो स्किन होती है ना, एक तो हम जो केमिकल यूज़ करते हैं उसकी वजह से ख़राब होती है, साथ ही में धूप की वजह से बहुत ज़्यादा टैनिंग हो जाती है। तो कोई भी फेशियल या फिर कोई भी आप फेस पैक लगाते हो अपने फेस के ऊपर, स्किन के ऊपर, तो बिल्कुल भी उसे धूप में लेके नहीं जाना चाहिए, सेंसिटिव होती है स्किन। बस आपको इस बात का इस यहाँ पे भी ध्यान रखना है, इसे लगाने के बाद धूप में नहीं जाइए, अगर जाना है तो कवर करके जाइए। और यहाँ पे देखिए पाँच से दस मिनट हो चुके हैं और ये अच्छे से थोड़ा सा सूख गया था। अब हम इसे रगड़ते हुए इस तरीके से आपको धोना है, जिससे कि आपके जो अनवांटेड हेयर होते हैं ना वो निकल जाते हैं और आपको प्रॉब्लम भी नहीं होती, मतलब तकलीफ भी नहीं होगी। क्योंकि जब हम वैक्स करवाते हैं ना बहुत ज़्यादा दर्द होता है, तो इसमें आपको दर्द भी नहीं होगा, मतलब बिल्कुल पता भी नहीं चलेगा और सारे के सारे अनचाहे बाल निकल जाएंगे। तो देखिए इस तरीके से बस आपको नॉर्मल वाटर से धोना है, कोई भी ज़्यादा गर्म पानी यूज़ ना कीजिए। और यहाँ पे देखिए ऐसे ही छोड़ना नहीं है, कोई भी आप लोशन लगा लीजिए, मॉइस्चराइज़र लगा लीजिए। और यहाँ पे आप इसका रिजल्ट देख सकते हो, जिस हाथ पे मैंने लगाया था वो हाथ आप देख लीजिए और जिस हाथ पे मैंने लगाया नहीं है उस हाथ को भी आप देख सकते हो, कितना ज़्यादा फ़र्क है दोनों में। ज़रूर ट्राई कीजिए, इंस्टेंट रिजल्ट है। और अगर आपको आपकी जो स्किन टोन है वो चेंज करना है तो हफ्ते में तीन बार कीजिए, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है। और अगर आपके गर्दन पे काले दाग है, कोहनी पे, घुटनों पे, तो आप वहाँ भी उसे लगा सकते हो। और साथ ही में देखिए यहाँ पे पैर के ऊपर जो हमने लगाया था इसे भी मैं पानी से अच्छे से वॉश कर ली हूँ। और यहाँ पे देखिए जिस पैर पे हमने लगाया था और जिस पैर पे नहीं लगाया वो आप रिजल्ट देख सकते हो कितना ज़्यादा फ़र्क है दोनों में। तो तुरंत कीजिए, कोई भी नुकसान नहीं होगा, होगा तो फ़ायदा ही होगा और कोई भी खर्चा भी नहीं होने वाला है। तो आज के बाद पार्लर को बिल्कुल बाय बाय कर दीजिए। और वीडियो थोड़ा सा भी यूजफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसे यूजफुल वीडियोज़ मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। पूरा वीडियो देखने के लिए thank you.